जय हिंद दोस्तों, स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, दिल्ली पुलिस ने हजारों छात्रों के साथ अन्याय किया है। छात्रों को दो साल तक इंतजार करवाया और बिना कोई कारण बताए भर्ती को रद्द कर दिया गया। यह भर्ती है आपकी दिल्ली पुलिस हवलदार 2019 की, जिसमें पोस्ट आई थी आपकी मिनिस्ट्रियल और AWO TPO की। मिनिस्ट्रियल के अंदर टोटल वैकेंसीज थी पाँच सौ चौवन और AWO TPO के अंदर छह सौ उनचास वैकेंसीज थी। अब ये भर्ती एसएससी की तरफ से निकाली गई है, लेकिन जिन अभ्यर्थियों ने 2019 में आवेदन किया था और जो अब ओवर एज हो चुके हैं, उनको इस भर्ती में ना तो एज में छूट दी गई है और ना ही फीस में छूट दी गई है। एसएससी की तरफ से दोबारा से फीस भरवाई जा रही है। इससे हजारों अभ्यर्थियों का दिल्ली पुलिस में लगने का सपना टूट गया है। अब छात्रों के बीच में आक्रोश है और छात्र दुखी भी हैं। आप ये रिप्लाई देख सकते हैं जो सीपी दिल्ली के ट्विटर हैंडल पर किए गए हैं। रुपेंद्र चौधरी लिखते हैं, सर एचसीएम में एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, बच्चों को उकसाओ ना आत्महत्या के लिए। सर भर्ती कैंसिल हुई, इसमें हमारी क्या गलती है, हमें भी मौका मिलना चाहिए सर। वहीं अतुल शर्मा लिखते हैं, सर जैसे दिल्ली पुलिस पहली हेड कांस्टेबल की वैकेंसी की 14 करोड़ रुपए खा गए और अब एसएससी ने आगे लिमिट भी नहीं बढ़ाई, तो बताइए हम क्या करें, कितने रुपए देने पड़ेंगे जॉब लगवाने के लिए, बता दीजिए, हम अपनी किडनी बेच देंगे, क्योंकि आप लोग तो बच्चों के साथ खिलवाड़ कर चुके हैं। वहीं नीलेश लिखते हैं, दिल्ली पुलिस ने 2019 वाले एस्पिरेंट्स के साथ भेदभाव किया है, उन्हें नई वैकेंसीज में एज में छूट दी जाए। ऐसे ही हजारों छात्र दुखी हैं जो अब ओवर एज हो चुके हैं। इन सभी की एक ही गुहार है दिल्ली पुलिस से कि हमें 2022 की वैकेंसीज में मौका दिया जाए, हम भी दिल्ली पुलिस में अपनी सेवाएं देना चाहते हैं। तो आप देख सकते हैं छात्र यहाँ पर कितना दुखी है। तो दोस्तों ये वीडियो था, आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है और लाइक करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।